Hello and welcome to iLeana Tech. तो आज की जो हमारी वीडियो है वो है हमारी epunjab school web portal पर। यहाँ पर हम आपको बताएंगे कि जो आपने सेशन 22-23 के लिए जो गवर्नमेंट स्कूल ने न्यू रजिस्ट्रेशन की थी स्टूडेंट्स की, तो उनका आपने epunjab school web portal पर कैसे आपने ऐड करना है वो हम बताएंगे आपको इस वीडियो में। तो वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें हमारे यूट्यूब चैनल iLeana Tech को, और ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो आपने क्या करना है, अपने स्कूल में क्या करना है, आपने लॉगिन करना है। जब आप लॉगिन करोगे तो आपके सामने आपके स्कूल का जो डैशबोर्ड है वो कुछ इस तरह से डिस्प्ले करवा देगा। देखिए, आप जो आपने जो न्यू रजिस्ट्रेशन के लिए जिन बच्चों को आपने पोर्टल के ऊपर ऐड किया था वो बच्चों को आपको मैनुअली ही ऐड करना पड़ेगा। उसके लिए कोई भी स्पेसिफिक ऐसा यहाँ पर मॉड्यूल नहीं है कि आप उन बच्चों को वहाँ से फेच करके या फिर प्रमोट कर सकते हो वहाँ पर। उसके लिए आपको ईजी वे क्या रहेगा, आपने सिंपली यहाँ लेटेस्ट में जाना है। यहाँ पर आपको सबसे पहले मिलेगा रिपोर्ट ऑफ न्यू रजिस्ट्रेशन। आपने इस रिपोर्ट के ऊपर क्लिक करना है। जब आप इस रिपोर्ट के ऊपर क्लिक करोगे तो आपके सामने जो है वो सेशन के बारे में बताएगा कि वो कौन सा एकेडमिक सेशन है आपका। तो 21-22 के ऊपर आप क्लिक करोगे एंड then यहाँ पर लिखा हुआ है एक्सपोर्ट टू एक्सेल। तो ये आपकी जो फाइल है वो एक्सेल में एक्सपोर्ट हो जाएगी। इस फाइल को आप ओपन कीजिए, यहाँ पर एक्सपोर्ट हो गया ये एक्सेल में। इस फाइल को आप ओपन कीजिए, इसका प्रिंट ले लीजिए। तो जितने भी वो बच्चे हैं जो आपने न्यू रजिस्ट्रेशन में रखे थे उन सभी को आपने यहाँ पर स्टूडेंट पर जाकर, ऐड स्टूडेंट पर जाकर आपने उनको क्या कर देना है, ऐड कर देना है। तो इनको आपको मैनुअली ही ऐड करना पड़ेगा, ऐसा नहीं है कि वो आपको यहाँ पर बाय डिफॉल्ट आपको डिस्प्ले करवा देगा। तो इसका इजी वे वही है कि आप रिपोर्ट को डाउनलोड कीजिए, प्रिंट कीजिए एंड then उसके बाद इनको यहाँ पर ऐड कर दीजिए। तो ये थी हमारी एक छोटी सी वीडियो कि आपने जो न्यू रजिस्टर स्टूडेंट थे उनको आपने epunjab school portal पर कैसे आपने उसको ऐड करना है। तो अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें हमारे यूट्यूब चैनल iLeana Tech को, और ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। Thank you so much, जय हिंद।